हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV HaryanaNews.
नमस्कार, आप देख रहे हैं हरियाणा न्यूज। मैं हूं आपके साथ मनीषा झा। कोरोना से जंग की हम बात कर रहे हैं, लगातार इसको लेकर प्रदेश भर में, देश भर में एहतियात भी बढ़ता जा रहा है और लगातार हम ये देख रहे हैं कि किस तरीके से प्रदेश भर में लगातार सुरक्षा अभियान चलाए जा रहे हैं, जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं। इसको लेकर कितनी तैयारी है अस्पताल में, हमारे संवाददाता संजय राठौर सीधे हमारे साथ जुड़ गए हैं और गुरुग्राम के सरकारी अस्पताल के CMO भी उनके साथ है, जेएस पूनिया जी। उनसे बात करने की कोशिश करेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे अस्पताल प्रशासन कितना सतर्क है, कितना जागरूक है और कितना गंभीर है। संजय, उनसे जानने की कोशिश कीजिए अस्पताल प्रशासन कितना जागरूक है, किस तरीके से की जा रही है तैयारियां।
जी बिल्कुल मनीषा, मैं इस समय हूँ चीफ मेडिकल ऑफिसर के कार्यालय में। जेएस पूनिया साहब हमारे साथ मौजूद है, उन्हीं से आज बात करूंगा कि किस तरीके की व्यवस्था है आपकी तरफ से, जिला स्वास्थ्य विभाग की तरफ से की गई है, अभी तक कितने लोगों की जांच आप कर चुके हैं, स्कैनिंग कर चुके हैं?
ऐसा है, गुरुग्राम जिले में हमने सारी तैयारियां की हुई हैं और अब तक जब से हम बात करें पंद्रह जनवरी के बाद से तो बारह सौ सत्तर के आसपास लोगों के यहाँ ट्रेवल की हिस्ट्री है जो गुरुग्राम के रहने वाले, उनको स्क्रीन किया जा चुका है और ऑलमोस्ट मोर देन वन थाउजेंड जो है वो एसिम्टोमेटिक है सारे के सारे, और कुछ जो दो सौ से ज़्यादा है वो अपने अट्ठाईस दिन पूरे कर चुके हैं। तो हमारी पूरी तैयारी है, उसमें हम डेली स्क्रीन करते हैं और वन टू वन उसकी स्क्रीनिंग की जाती है।
सर, एक मामला पॉजिटिव पाया गया है, एक महिला है जो फोर्टिस हॉस्पिटल में जिसको रखा गया है, किस किस के संपर्क में आई थी सर, क्या ये डिटेल है और क्या उन लोगों के भी आपने सैंपलिंग ली?
हाँ बिल्कुल, एक लेडी है जो हमारे गुरुग्राम की है, यंग फीमेल है, twenty six twenty seven year old है और उसकी इंडोनेशिया और मलेशिया की हिस्ट्री है बीस फरवरी से लेके चार मार्च तक की। उसके बाद यहाँ हमने सैंपल उसके लिए थे तो उसकी कल रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। उसके स्क्रीनिंग के उनके फैमिली मेम्बर से चार अदर मेंबर्स हैं, उनकी भी हमने रिपोर्ट भेजी थी, वो नेगेटिव आई है उनकी।
सर, एक मामला और ताज़ा ताज़ा अभी सामने आया है, गुड़गांव के सेक्टर पचास निर्माण कंट्री है, उसमें भी एक पॉजिटिव मामला आया है, क्या सर उसकी जांच कर ली गई है? क्या आपके स्वास्थ्य विभाग की टीम उसके घर पहुंची?
हाँ, हमारे पास जो ना ये एक मामला है जो दिल्ली से हमारे पास विधिवत रूप से अभी रिपोर्ट नहीं हुआ है, लेकिन आरडी एसोसिएशन का फ़ोन मेरे पास आया था कल रात को कि एनसीडीसी की टीम यहाँ आई हुई है उनके वहाँ, उन्होंने उनके सैंपल लिए हैं और वो जो उससे मुझे फिर उनके परिवार से मैंने पूरी डिटेल बात की है, पूरा हमने उसको इन्वेस्टिगेट कर लिया है। तो जो ये मेल है वहाँ का फोर्टी फोर ईयर मेल है, उसके विजिट की हिस्ट्री है लंदन की, वो एक मार्च को गया था, सात मार्च तक वहाँ लंदन की उसकी है और सात को यहाँ वापस आया है इंडिया में। और इंडिया में आने के बाद वो नाइन्थ, आठ, एट्थ और नौ को वहाँ पे रहा ये अपने घर में, जहाँ ही रहता है और गुरुग्राम में। उसके बाद नाइन्थ को इन्होंने रिपोर्ट किया आरएमएल में और फिर स्टेट वे ये एडमिट हो गया है वहाँ सफदरजंग में। इनको फीवर है, वहीं पे एडमिटेड है। इसके रेस्ट ऑफ फैमिली मेम्बर्स हैं, इंक्लूडिंग उनके सर्वेंट वगैरह जो है, उनके सभी आठ लोगों का कल एनसीडीसी की टीम ने ही इसका सैंपल ले लिया।
सर, जैसे गुड़गांव में दिन प्रतिदिन मामले बढ़ते जा रहे हैं, इसकी रोकथाम के लिए स्वास्थ्य विभाग की क्या तैयारी है विशेष, क्योंकि आइसोलेशन वार्ड आपने बना दिए गए हैं, लेकिन उसके बाद भी क्योंकि लोग अवेयर नहीं है, उसके लेके स्वास्थ्य विभाग की क्या तैयारी है?
नहीं, आप देखिए <clears throat> अच्छी बात यह है कि कोई भी लोकल ट्रांसमिशन नहीं हो रही है, कोई दूसरे लोग का किसी का भी हमने सैंपल जो भेजे, अठारह भेजे हमने सैंपल अब तक, अठारह में से सोलह की रिपोर्ट आ गई है, जो उसमें से एक पॉजिटिव है और पंद्रह नेगेटिव है, बाकी एक की रिपोर्ट पेंडिंग है। तो अगर हम देखें तो अदरवाइज गुरुग्राम की कोई पॉजिटिव नहीं है। ये सिर्फ जो केस है इनकी हिस्ट्री है वहाँ की अब्रोड की, वो लोग ही एक जो हमने बताया लेडी का वो पॉजिटिव है, एक ये है, इसकी अभी विधि हमारे पास रिपोर्ट आई नहीं है, लेकिन उनके कहने, उनके वाइफ से बात की, उसने बताया कि दिल्ली में उन्होंने टेस्ट कराया, दिल्ली ने ही रिपोर्ट किया है, हमारे पास अभी इसकी रिपोर्ट नहीं है, लेकिन हमने एहतियात के तौर पर पूरी उनके एरिया की कंटेनमेंट प्लान और उनकी house to house service service जो है हमने लगा दी है उसके सर्च के
सर, जो दूसरा मामला अभी सामने आया है, क्या उनकी फैमिली के जो जिस जिसके संपर्क में आए थे उनके सैंपल ले लिए गए?
लिए। यस यस मैं बता रहा हूँ ना, उसकी वाइफ है उसके सैंपल ले लिए गए हैं, उनके दो बच्चे उनके सैंपल ले लिए गए हैं और उनके जो एक डोमेस्टिक सर्वेंट है उसके सैंपल ले लिए गए। टोटल मिला के उनके जो पार्ट टाइम जो लोग आते हैं उनके भी सैंपल ले लिए गए हैं। टोटल मिला के आठ लोगों के सैंपल भेज दिए गए हैं, उसकी रिपोर्ट भी हम पता कर रहे
कितने तैयार हैं सर आप?
हैं। गुरुग्राम का हेल्थ डिपार्टमेंट पूरी तरह से सक्षम है, पूरी तरह से तैयार है, तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है। हम रेगुलर स्क्रीनिंग कर रहे हैं, सर्वेलेंस हमारा बढ़ाया हुआ है, आईसी एक्टिविटी हमारे जोरों पे है और प्राइवेट हॉस्पिटल और सरकारी हॉस्पिटल इवन एडमिशन के साथ मिलकर के हम पूरी तरह से इससे लड़ने के लिए तैयार हैं।
जी मनीषा, ये थे हमारे साथ चीफ मेडिकल ऑफिसर, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि पैनिक क्रिएट ना करें, डरे नहीं, स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से तैयार है।
हमारे साथ जुड़े और जिस तरीके से आपने बताया कि CMO से बात की, तैयारियां पूरी है, लगातार ये कोशिश की जा रही है कि जो भी मरीज आता है उन्हें आइसोलेट करके रखा जाए और वो हर संभव कोशिश की जाए जिससे लोगों को जो ये Corona virus है उनमें ना फैल सके, उनको परेशानी ना हो सके। और जिस तरीके से हम लगातार ये बात करें कि कोरोना से जंग जो लड़ी जा रही है उसमें हम खुद कितने सतर्क हैं, हम खुद कितने गंभीर हैं, कितने सजग हैं, क्योंकि सबसे पहले हमारी खुद की जिम्मेदारी है कि हम खुद के साथ साथ दूसरे लोगों की भी रक्षा कर सके। देखिए, देश में कुल 131 लोग संक्रमित हैं, महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा उनतालीस मामले, केरल में पच्चीस, हरियाणा में चौदह, उत्तर प्रदेश में तेरह और कर्नाटक में दस मामले सामने आए हैं। दिल्ली में सात, राजस्थान में चार, लद्दाख में छह, जम्मू कश्मीर में तीन और तेलंगाना में तीन मामले सामने आए हैं जिसमें लोग संक्रमित हैं Corona virus से। पंजाब में एक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, उत्तराखंड में एक एक मामले सामने आए हैं। तो और क्या कुछ उपाय है और क्या वाकई अब ये चिंता का विषय बन चुका है? क्या इससे दूर करने के लिए अब करना होगा? वो जो चेन बनाने की हम कोशिश कर रहे थे उस चेन को क्या हम बना पा रहे हैं या उसमें भी कोई लूप होल फिर से सामने आ रहा है? हमारे साथ हमारे खास मेहमान राहुल भार्गव जी जुड़ गए हैं, हेमाटोलॉजिस्ट हैं राहुल भार्गव जी। डॉक्टर राहुल, बहुत स्वागत आपका। और क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि आंकड़े बढ़ रहे हैं, मौत का आंकड़ा देखें तो वो भी आज एक बढ़ गया है। गुड़गांव की बात करें तो यहाँ पर भी एक जो पेशेंट है उसमें पॉजिटिव पाया गया है Corona virus. चिंता का विषय है अब।
देखिए, मैं आपको कहूँगा पैनिक स्ट्रिकन स्टेज आज भी नहीं है।
हम्म।
अगर हम विश्व के मामलों से देखें, जो इटली में जिस तरह से रेट ऑफ राइज था, जिसमें मामले हर दिन पे तीन गुना हो रहे थे, देश में अभी भी किसी हालत में वो रोकथाम है।
हम्म।
बट अगर हमने ये सुरक्षा का घेरा आज तोड़ा तो हमारे देश की भी इटली, स्पेन, फ्रांस और यूएस जैसी हालत होगी, जिसमें एक एक दिन में तीन गुना नहीं तीस गुना ज्यादा मरीज पाए जाएंगे, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन 130 करोड़ लोगों की है।
हम्म।
दूसरी चीज आपको ये समझना जरूरी है कि जितने भी लोग आज तक पाए गए उन सबकी ट्रैवल हिस्ट्री है, मतलब 131 मामले जो सामने आए वो सारे के सारे वो लोग हैं जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री थी।
हम्म हम्म।
तो आप जितने भी लोग पिछले डेढ़ दो महीने में किसी भी फॉरेन कंट्री से ट्रैवल करके आए हैं, निवेदन है कि वो खुद सेल्फ क्वारंटाइन हो जाएं, घर पे रहें और अपनी हिस्ट्री हेल्थ केयर गिवर्स को प्रॉपरली दें। क्योंकि हम जितने भी केसेस देख रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं ये पाया जाता है कि आदमी अपनी ट्रैवल हिस्ट्री को छुपा रहा है। ये छुपाने की बात नहीं है, इससे कोई आपको शोषण नहीं होगा, इससे आपको कोई अलग थलग नहीं रखा जाएगा, इससे आपको कोई अत्याचार नहीं होगा।
हम्म। हम्म हम्म।
इससे जरूरत पड़ेगी तो आपको क्वारंटाइन करके, अगर आपकी तबीयत खराब है तो घर पे, घर तबीयत खराब नहीं है तो घर पे, और तबीयत खराब है तो हॉस्पिटल में जो आइसोलेशन वार्ड बनाए गए हैं वहां रख के आपको सोसाइटी, सोसाइटी को एट अ लार्जर स्पेस हम बचा पाएंगे। तो लोगों से मेरा यही कहना है कि पैनिक ना हो, क्राउडेड प्लेसेस को अवॉइड करें और ये जज्बा खुद अंदर से लाएं कि मुझे सोसाइटी को बचाना है, क्योंकि सरकार ने अपना काम कर दिया, सरकार ने आइसोलेशन वार्ड कर दिए और आज हम देखें तो अमेरिका में आज पहली वैक्सीन की ट्रायल भी हो गई।
हम्म।
तो अगर भगवान ने चाहा तो कुछ ही दिनों में हमारे पास कुछ महीनों में वैक्सीन भी इसके प्रति होगी Corona virus की। बट जब तक नहीं होती तब तक उसका बचाव एक ही है कि हम दूसरे को ना दें।
हम्म। तो यहाँ पे क्या लग रहा है, क्योंकि सरकार ने तो अपना काम किया, प्रशासन पूरी कोशिश कर रहा है, वो हर संभव प्रयास किया जा रहा है, वो हम देख रहे हैं, लेकिन लोग इस बात को समझ नहीं पा रहे हैं। हमने कई ऐसे मामले देखे जहां अस्पताल में मरीज को भर्ती कराया गया लेकिन वो वहां से भाग गया। तो इसमें वो जो जागरूकता है वो खुद को हमें देखनी होगी, अपने साथ साथ हमें दूसरों की रक्षा करनी होगी। इस तरीके से अगर स्थिति रही तो मुझे लगता है कि परिणाम अच्छे नहीं होंगे।
देखिए, आपको समझना जरूरी है कि जो लोगों को Corona virus हो गया, चलो उसको हम थोड़ा-थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं।
हम्म, हम्म,
जिनको Corona virus हो गया, अगर वो यंग हैं तो उनको घबराने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म,
हमने देख लिया कि इन 126 लोगों में से 14 लोगों तक, लोगों को अभी तक हमने डिस्चार्ज कर दिया है। जो पहला आदमी जिसको सफदरजंग से कल 14 दिन के बाद डिस्चार्ज किया गया, जिसको इटली से आया था, जिसने हयात में खाना खाया था और बच्चे के साथ में था, देखिए वो अपने आप घर चला गया। तो इसलिए अगर आप ट्रैवल हिस्ट्री नहीं छुपाएंगे, सब सच सच बताएंगे कि मुझे बुखार है, खांसी है, जुकाम है, तो क्या होगा, 14 दिन के लिए आपको एक आइसोलेशन में डाल देना पड़ेगा।
हम्म,
उसके बेनिफिट कितने कि आप अपने आप को देख सकते हैं, अपने बारे में जान सकते हैं। तो उस 14 दिन में कोई आपको विजिटर से मिलने की परि-, परि-, प-, जरूर होगा कि लोग नहीं मिल सकते, पर आप डिजिटली लोगों से मिल सकते हैं, तो आप पे कोई अत्याचार नहीं हो रहा।
हम्म,
तो जरूरत है इस बात की जानने की कि राइट हिस्ट्री से आप वो 100, 200, 1000 लोगों के घेरे को Corona virus नहीं देंगे, क्योंकि ये 1 से 100, 100 से 1000, 1000 से 1 लाख पहुंचने में एक हफ्ते से ज्यादा समय नहीं लगाएगा। तो सबसे ज्यादा भय लोगों को इस बात का कि अगर मैंने बता दिया कि मैंने ट्रैवल हिस्ट्री दी है तो मेरे पे कोई आ, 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 इल्जाम लग जाएगा, मेरे पे कोई तुष्टिकरण की पॉलिसी हो जाएगी।
हम्म, हम्म,
ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको सिर्फ आइसोलेशन में रहना है सो that आप 14 दिन तक बाकी लोगों के कांटेक्ट में ना आके उनको कैन, उनको Corona virus आगे ना पहुंचा पाए। तो इसलिए प्लीज लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि वो ना घबराएं। घबराए घबराएंगे तो वो सुरक्षा घेरा टूट जाएगा और सुरक्षा घेरा टूट गया तो ये 126 से 1,26,000 केसेस कोरोना के कब हो जाएंगे हमें पता नहीं चलेगा।
हम्म। इसको नेगेटिव नहीं लेना है। अगर आपकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री है तो छुपाना नहीं है, नेगेटिव नहीं लेना है और एक जागरूक व्यक्ति जो है हमारे देश का, वो आपको वो रोल अदा करना है। एक बार डॉक्टर ये समझने की हम कोशिश करते हैं, जो दर्शक हम अभी हमारा टीवी चैनल देख रहे हैं उन्हें समझाने की एक बार कोशिश करते हैं आसान शब्दों में, क्या इसके लक्षण है, कैसे इससे बचा जाएगा और क्या-क्या सावधानियां हमें बरतनी है।
देखिए अगेन लक्षण जैसे हम आपको बार बार बोल रहे हैं, ये मौसम बदल रहा है। लक्षण में बुखार आना, खांसी, जुकाम, ये फ्लू सिम्टम्स होते हैं।
हम्म,
फ्लू का सिम्टम, ये तीन ही सिम्टम होते हैं और शरीर में बदन का दर्द होना, चार कारण, चार चीजें प्रमुख होती हैं।
हम्म,
पर हर जिनको ये चार सिम्टम है उन्हें Corona virus नहीं है, ये बात पक्की है।
हम्म,
Corona virus उन लोगों में पाया जा रहा है जो लोग अभी तक विदेश से वापस आए हैं या इन विदेशी लोगों के साथ में उठे बैठे हैं, उन्हीं लोगों में Corona virus आया है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर मैं इन 126 लोगों की हिस्ट्री देखूं, जो कि आंकड़ा ये कहता है कि 126 में से आधे से ज्यादा, मतलब 3/4 लोगों को कोई सिम्टम नहीं थे।
ये समझिए, कुछ लोगों ने सेल्फ टेस्टिंग करवाई। जो पेटीएम का एम्प्लॉय था गुड़गांव में, उसके कुलीग्स ने कहा क्योंकि तू इटली से आया है इसलिए टेस्टिंग कराई जाए।
हम्म हम्म
जो ये जो सफदरजंग से अभी चौदह दिन के बाद डिस्चार्ज हुआ है, उसको खांसी जुकाम हुआ था, बुखार भी नहीं था, खांसी जुकाम था क्योंकि उसकी ट्रैवल की हिस्ट्री थी, इसलिए हमने उसे पकड़ लिया।
हम्म
तो आप अगर आप अपने गांव में, शहर में हैं जहां पे आपकी ट्रैवल की हिस्ट्री नहीं है, या आप उन लोगों के संपर्क में नहीं आए हैं जो इटली, जापान, दुबई लोग गए हैं, तो आपको Corona virus होने की संभावना बहुत कम है।
हम्म
पर इसका यह मतलब नहीं है कि नहीं है, संभावना बहुत कम है।
हम्म हम्म
इसलिए बचाव इस चीज में है कि किसी को खांसी है, जुकाम है, गला दर्द है, बुखार आ रहा है, शरीर टूट रहा है, वो अपने आप को घर में सीमित कर ले, घर परिवार वालों से भी सीमित रहे, मास्क पहन के रखे, उसके घर वाले मास्क पहन के रखे, और हम बाकी अगले चौदह दिन तक अपने काम पे, मॉल्स में, सिनेमा घर में नहीं जाए, सो that आप फ्लू भी किसी को ना फैलाएं, ताकि गलती से भी हमें Corona virus की टेस्टिंग का भी मौका ना मिले।
हम्म हम्म यानी कि जो प्रशासन कोशिश कर रहा है, जो सरकार कोशिश कर रही है कि मॉल्स को बंद कर दिया, थिएटर्स को बंद कर दिया, स्कूल कॉलेजेस को बंद कर दिया, ये प्रयास उनका है, ये प्रयास सरकार का है। हमारा व्यक्तिगत प्रयास क्या है, हमें वो भी देखना होगा, उस पर ज्यादा जोर देना होगा तो ज्यादा इफेक्टिव होगा।
यस, आपने बिल्कुल सही कहा। हमारा अब अब इस चेन को तोड़ने के लिए व्यक्तिगत प्रयास की जरूरत है। एक इंडिविजुअल को गुड सिटीजन बनने की ज्यादा जरूरत है कि वो खुद से ये कहे कि मुझे क्राउडेड एरिया में नहीं जाना, मुझे खांसना है तो आर्म्स की स्लीव में खांसना है, मुझे मास्क जबरदस्ती नहीं लगाना, पर मुझे खांसी जुकाम है और उस मास्क को मुझे डस्टबिन में अच्छे तरीके से धोना है और डिस्पोज ऑफ करना है।
हम्म हम्म हम्म
मुझे अपने हाथों को सुबह, दोपहर, शाम और हर बार जब मैं बाहर जाऊं या किसी भी चीज को छूं, मुझे सोप वाटर से 20 से 30 सेकंड तक धोना है, और साथ में अगर वो नहीं हो सकता तो सैनिटाइजर की मदद से मुझे छूने की आवश्यकता है।
हम्म
अगर हम अगले दो हफ्ते निकाल गए, तीसरा चौथा हफ्ता जो कि बहुत क्रूशल होता है और जो कम्युनिटी स्प्रेड बढ़ाता है, मतलब अभी तक मुझसे, मैं इनको नहीं फैला रहा, आपको नहीं फैला रहा, पर ये तीसरे चौथे हफ्ते में यह स्प्रेड फैलना स्टार्ट करता है और उसके बाद इसको कंटेन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो देखिए, आप सब लोगों पे कार्यभार है इस बार इस तीसरे से चौथे हफ्ते में देश को बचाने का, इस विपदा से लड़ने का और स्मार्टली बाहर निकलने का।
बिल्कुल, डॉक्टर राहुल ने बिल्कुल सही बात कही है कि एक गुड सिटीजन आपको बनना है, एक गुड सिटीजन बनके आपको दिखाना है और यह आपकी जिम्मेदारी होगी कि अपने देश को, अपने समाज को आप खुद बचाएं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर राहुल, आप हमारे साथ जुड़े। आपने हमारे दर्शकों को ये बताया कि कैसे हमें अब खुद को बचाना है, समाज को बचाना है और देश को बचाना है। और यही एक जरिया है, यही एक तरीका है कि जागरूकता के जरिए, सतर्कता के जरिए हम सब खुद को बचा सकते हैं, अपने देश को बचा सकते हैं। फिलहाल इस खास कार्यक्रम में इतना ही। आप देखते रहिए हरियाणा न्यूज। नमस्कार।